एक प्रेकिंग बात की हाती है ताहे भाज़ पात्सा जम्मु कश्मित प्रकर्णी अभूत पूर्व निर्ड़ें सरकार्च निर्ड़ें आवर रामदास अठावलेंचा खास्ट शैलित खास्ट्य अठावलेंची घुमासार कविता अई कुया आज का दीन नहीं है काला इसलिए मैं पेनाता हूँ नरेदर मुदिया और हमी शाकु फूलों की माला अब अलगता वाजियों के मुझ को लग जाएगा साला अब अलगता वाजियों के मुझ को लग जाएगा ताला और असन्ग वास्का साप हो जाएगा नाला खस्म हो रही है तीन सो सत्तर धारा खस्म हो रही है तीन सो सत्तर धारा अब अजंग वाज पर हो जाएगा जबर्दस्त मारा भारे जिन्दाबास का अब वाँ बून जाएगा नारा और जाग जाएगा जम्मू का स्मीर सारा तो सर यह जो आज का भील है यह बहुत दिन पहले यह भील आने के आवशक्ता थी एक दो भारत को जब आजादी मेली 1947 में तो सब लोग इत्याज जानते हैं कि हरी सिंग राजया के कबजे में यह इलाका था और अच्छानक पाकिस्तान ने कास्मिर पर हमला कर दिया और कास्मिर का उण तर डिलाका अपने कबजे में ले लिया तब हरी सिंग राजया और पंडि जावला नहरूजी में जो मतलब बाच्चित हुई एग्रिमेंट हुआ उसके मुताबिक मतलब जम्मू कास्मिर को भारत से जोडने का निरने हो चुका और आप लोग जानते हैं कि तब गोपाल स्वामी आयंगार जी ने संगी सवीदान सबा में धारा 306 जो बाद में धारा 370 बबनी है इसका प्रारूप मतलब किया था और इसलिए जम्मू कास्मिर को भारत ग्यानने राज्यों से अलग अधिकार में मिला था तो मुझे लगता है कि यह क्या है अधिकार तो भारत ग्यानने राज्यों के लोग जम्मू कास्मिर में जमिन नहीं खरी सकते है क्वित्य अपत का लगाने वाली धाराथ 360 भी जम्मू कास्मिर पर लागू नहीं होती जम्मू कास्मिर का अलग जिजन्डा है भारत की सौंसाथ जम्मू कास्मिर में रक्षा, विदेश, मामलेया और संचार के अलावा को यहने कालू नहीं बना सकती है जम्मू कास्मिर को लड़ा को भारत को बारत से जोड़ना है भारत से तोड़ने का एक कामन ही है और मैं कॉंग्रेस पार्टी चापिक्र करता था कि कॉंग्रेस पार्टी का सपोर्ट करेगी लेकिन अभी इसका विरूद करने विदा आप को होट मिलने वाला है नहीं है उदर मतलब कॉंग्रेस पार्टी को अगर देश शेक्ता के लिए या कोई मतलब 370 रहा लगागर या मतलब वहाँ जो युने ने टेरे टोली का निरनाई लेने के बास उनको भारत से अलग करने की बुमे का नरेतर मूदी जामिशागी नहीं है तो वहाँ का अस्तंगवाद खत्म होना चाहिए वहाँ के लोगों की रक्षा होनी चाहिए वहाँ की एकोनोमी डेवलब होनी चाहिए वहाँ के बेरोजगारों को रोजगार मिलना चाहिए और भारत के साथ जम्मू कास्मिर में हमेशा के लिए रहना चाहिए इसी तरह मुझे लगता है कि जम्मू कास्मेर और लदाग जो है लदाग में गुदीच ज्यादा है जम्मू में हिंदू ज्यादा है और कास्मेर में मुस्लिम ज्यादा है और हमारी सरकार मुस्लिमों का अगरोध नहीं करकती है कास्मिर हमारा सीर है एक सीर हमारा तोड़ने का काम पाकिस्तान ने किया है हमारा वन थर्ड सीर उनने तोड़ा है और इसलिए मुझे लगता है कि अभी ये तो निरने हो चुका है तीन सो सतर कलम लगा कर जम्मु कास्मिर लड़ा को भारत से जोटने की मतलब एक प्रक्रिया जो है ये इंडिये सरकार ने पूरी किये है इसलिए उनके उपर कोई अन्या बिल्कुल नहीं है और वहाँ के लोगों पर बितुल अन्या होगा नहीं वहाँ ताटा फिरला मपतला बजाज आइसे लोगों को बताएगे कि वहाँ जाईए तारकार ने निकालो और वहाँ के बेरोजगारों को रोजगार ने दीजिए इसी तरह काम हम चाहते थे और राम गुपाल जी आप से भी अपिक्षा थी कि आपने इदर सपोर्ट करने क्या होश्य नकता थी बहुत जल्दी आप आपका कहना है एक दोड़ा भील आपने इसी जल्दी की क्यों लाया तो जल्दी जल्दी काम नहीं करेगे तो हम आगे कैसा पवड़ेगे मतलब जल्दी जल्दी काम करना है तो दो तिन बबाकी है और इसलिए भील लाया है इसको कि किसी को मतलब अलग रखने की बात बिल्कुल नहीं है तो इसलिए जो मेरी रिपगलियन पार्टि अप इंडिया है और बाबा साथ अंबेड करजी के सुविधान के मुताबिक ही यह मतलब जो ननया कानून है बाबा साथ अंबेड करजी ने नया कानून बनाने का हैदगार पार्लमेंट को देख दिरिय है और उसके मुताबिक इस कलम को अटा कर जम्मू कस्मेर को मजबूत करने की भावना से यह भी ललाया है या कोई पांडे जरी को सामिल लाड़ों में जोटने का विशे बिल्कुल नहीं है सामिल लाड़ों में पांडे जरी को मतलब अलग स्टेट का दर्जात दे दिया है अभी युनियन टोरी टोरी वहां करने से और वहां के लोगों के रक्षा करने के लिए वहां का असंग खत्म करने के लिए यह ले लिया है इसलिए मैं इस जो भी ललाया है अमीशा जी ने इस बहुत उपर का पपद है और अभी आज़िक स्टेप बारे में मतलब आपको जो अपुजिस्टें लिडर्शिप भी मिले तो अच्छी बात है तो इसलिए आपके बारे में हमको आधर है और आपको मतलब आपका नाम आजात है तो जम्मू कास्मिर लड़ा को आजात करने की हमारी है हम कोई जम्मु कास्मिर पर कोई अतंग मतलब उदर कोई इमर्जिंद नहीं तर लगा रहे हैं वहां के लोगों के रक्ष्याम को करनी है और इसलिए यह बिला लाया है तो आपके तरब से भी इसका सबोर्ट होने के आवशकता थी और आप लोग मतलब वेल में बैठ मतलब वैठें करेमिर चंडें तो नए ठीक बात है आपको आधिकार है बाट इसमय को सब्सक्राइब सेनाजिड नरेज़र मोधी सरकार ने 370 को को हटा दिया है नरेदर मूदी सरकार ने 370 कलम को हटा दिया है और आमी शाय ने कॉंग्रेस वालों को कुछ टाइम तर ग्वेल में बिठा दिया है और बिठा दिया है भारत के भारत के लोगों की जो भावना थी जो मतलब अलग पाकिस्तान चिंदाबाद बोलने वालों का नाग तटा दिया है तो यह काम हम लोग ने किया है इसलिए मैं इस दिल का पूरा समस्दन करता हूँ और भारत मजबूत रहेगा जम्मू का पर आंच नहीं आने कि देगे जो असंगवाजी धनाई है उसका सवरशन करेगे और जो असंगवाजी है उसको जेल में टटा लेगे और यह काम करने के लिए यह मतलब हमारा कलम आया है और इसलिए मैं अमिशाह साब का अबार्विक्त करता हो कि आपने एक बिल बहुत अच् का सुम्हेरा ओर लेवाजी धनाई है